नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक क्वालिटी कंट्रोल टूल की, जिसका, जिसमें आपके पास आज का जो है वो है cause and effect diagram, जिसको ishikawa cause and effect diagram भी बोलते हैं। इसी को आपके पास फिश बोन diagram भी बोलते हैं, क्योंकि आपके पास फिश जो बोन्स हैं वो आपके पास उस तरह का भी आपका diagram बना हुआ है। तो इसको तीन नाम हम लोग देते हैं, cause and effect diagram, Ishikawa diagram और लास्ट फाइनल मैंने बताया फिश बोन diagram. तो ये आपके पास क्वालिटी कंट्रोल टूल है और क्वालिटी कंट्रोल जो भी टूल्स हैं उनका जो बेसिक फंक्शन होता है वो क्वालिटी को इंप्रूव करना होता है कि किस तरह से आपके पास प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़ाई जाए, किस तरह से क्वालिटी इस तरह इंप्रूवमेंट हो कि कस्टमर आपके पास वहां पे सेटिस्फेक्शन हो। अब हमने यहाँ पे आपके पास एक एग्जाम्पल लिया है जो कि आपके पास एक व्हीकल का एग्जाम्पल है, ऑटोमोबाइल जो व्हीकल है उसका एग्जाम्पल लिया है। तो ये cause and effect diagram आपके पास कहता क्या है, काज से मीनिंग है सबसे पहले कहता है कि कारण फाइंड करो और फिर उसका जो इफेक्ट पड़ना है उस चीज को भी देखो और फाइनली उसको रिजोल्व करने की कोशिश करो। तो कहता है कि आपके पास जो इस, जो भी आपके पास काज आए, जो भी आपके पास कारण आए, उसको हम लोग छोटे छोटे सब ग्रुप्स में, एक जैसे बड़ा ग्रुप है उसको सब ग्रुप्स में तोड़ लें। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पे दिया हुआ मटेरियल, तो मटेरियल आपके पास एक बड़ा ग्रुप हो गया, उस बड़े ग्रुप को छोटे छोटे ग्रुप्स में तोड़ लें हम लोग कि मटेरियल में आपके पास व्हीकल में क्या यूज होगा, फ्यूल यूज होता है या फिर हम लोग एज ए लुब्रिकेंट यूज करते हैं। तो ये आपके पास इस तरह से उसको सब ग्रुप्स में तोड़ लो और आपके पास क्या लोड की लास्ट में वेरिएशन आई उस चीज को हम लोग चेक करें, या फिर क्या इफेक्ट व्हीकल के ऊपर कंप्लीटली पड़ा उस चीज को हम लोग फाइंड करें, तो वो ज्यादा बेटर आप, आपके पास समझ में आएगा, ताकि हम लोग उसमें क्या कर सकें, क्विक टाइम में हम लोग उस चीज को आसानी से एक इतना हद तक कंप्लीटली हम लोग उसको सोल्व कर दें ताकि व्हीकल आपका कंटिन्यूअसली स्मूथली फिर बाद में रन करता रहे, प्रॉब्लम उसमें ना आए। जैसे फॉर एग्जाम्पल इसने बताया आपके पास कि मेजरमेंट, अब मेजरमेंट में आपके पास क्या क्या कारण है, आपके पास सेंसर है आपके पास या कैलिब्रेशन है, तो ये बेसिक हम लोग उसने कारण हमने फाइंड कर लिया कि कोई सेंसर की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, वो हम लोग मेजर करके देखें, कैलिब्रेशन चेक करके देखें हम लोग कि आपके पास वो बिल्कुल स्टैंडर्ड है कि नहीं है चीजों का, तो इस तरह से आपके पास उस चीज को हम लोग चेक कर सकते हैं। ऐसे हमने मटेरियल में देखा तो मटेरियल में आपके पास क्या चीज शो कर रहा है कि फ्यूल हम लोग कौन सा यूज कर रहे हैं, अब फ्यूल का उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ रहा है, फ्यूल आपके पास कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है तो उसका क्या कारण रहा आपके पास, लुब्रिकेंट जो है हम लोग हम लोग यूज कर रहे हैं तो लुब्रिकेंट जो यूज किया व्हीकल में आपके पास, तो उसमें आपके पास कोई प्रॉब्लम आई तो क्या कारण रहे, उसके क्या बेसिक रीजन हुए, इनको और भी हम लोग ग्रुप्स में तोड़ सकते हैं। इसी तरह आपके पास जो ड्राइवर है तो ड्राइवर का बिहेवियर कैसा है आपका, किस तरह से आपके पास व्हीकल को वो रन कर रहा है, टायर का प्रेशर जो है वो प्रॉपरली उसने चेक किया कि नहीं चेक किया, तो बेसिक आपके पास ये कारण इस तरह के हो सकते हैं। ऐसे आपके पास एनवायरमेंटल थिंग्स हैं कि आपका जो है कारण रहा ऑपरेशनल एनवायरमेंट, कोई प्रॉब्लम आई मान लीजिए वो ऑपरेशन की किस जो है एनवायरनमेंट में या किस वेदर में हम लोग उस व्हीकल को चला रहे थे, तो आपके पास उस जगह हमने कौन कौन से मेथड्स अप्लाई किए उस व्हीकल में, उस वेदर में हम लोग देख लेते हो, तो ये बेसिक हम लोग कारण फाइंड कर लेंगे और उनका इफेक्ट क्या पड़ेगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए हमने कारण फाइंड किया कि इस वेदर में आपके पास जो व्हीकल है वो आपका प्रॉपरली नहीं चल पाएगा, इसमें आपके पास प्रॉब्लम आएंगी या ज्यादा आपके पास इफेक्ट पड़ेगा टायर पे, या ब्रेकिंग सिस्टम आपके खराब होने के चांसेस है। जैसे आपके पास मेथड में लिखा हुआ है कि मेथड हम लोग कौन कौन सा है कि जैसे एंगल का मेथड है, एंगल में मतलब टर्निंग व्हीकल जब हम लोग टर्न कर रहे हैं तो किस सर्टेन एंगल पे हम लोग टर्न कर रहे हैं, तो उसका हमने कारण फाइंड किया कि इतने पे आपके पास वो है। ऐसे ब्रेकिंग सिस्टम कि किस टाइम पे आपको ब्रेक सप्लाई करने हैं, ऐसे असेंबली हुई इस पे तो असेंबली करने में कौन सा मेथड लगा। तो ये बेसिकली हम लोग जो है उसमें काजेज फाइंड करते चले जाएंगे। इफेक्ट क्या पड़ेगा, प्रॉपर एंगल पे हमने उस व्हीकल को नहीं मोड़ा तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी आपके पास, वेदर में प्रॉपर ध्यान नहीं रखा तो आपके पास वहां पे ब्रेकिंग सिस्टम डैमेज हो सकता है, उसमें आपके पास अगर गलती से वाटर चला गया, असेंबली आपके पास प्रॉपर नहीं हुई तो ये भी आपके पास बहुत बड़ा उसका इंपैक्ट पड़ सकता है। तो ये चीजें बेसिकली आपके पास, क्योंकि क्वालिटी को इंप्रूव करना है हमें। ऐसे आपके पास व्हीकल है तो व्हीकल में हमने फाइंड किया कि फ्रेम ऐसे लगाई हमने, व्हील का बेस ऐसे लगाया, टायर्स ऐसे, सस्पेंशन सिस्टम ऐसे, कोई प्रॉब्लम आती है तो उसका हमने बेसिकली कारण जो है वो फाइंड किया, उसका इफेक्ट इंपैक्ट जो आपके पास क्या पड़ा कि फ्रेम के ऊपर कोई प्रॉब्लम है, व्हील के बेस पे उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम आई, टायर्स में आपके पास प्रॉपर हवा नहीं थी तो आपके पास टायर्स के वजह से आपका व्हीकल में क्या प्रॉब्लम आई, सस्पेंशन सिस्टम में आपके कोई हुई तो क्या इंपैक्ट व्हीकल के ऊपर पड़ा। तो ये सभी चीजें जो हैं इनकी वजह से आपका जो भी कारण होगा उस कारण को और फिर उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। कारण जो हमने ढूंढा कि आपके पास फ्यूल प्रॉपरली जो हमने डाला था वो ठीक नहीं था आपके पास, तो हमने उसका बेसिक कोई रीजन फाइंड किया कि क्यों फ्यूल नहीं, ठीक नहीं था, कि हमने उसकी एवरेज को मेजर किया, एवरेज मेजर करने के बाद पता लगा। ऐसे आपके पास उसकी लुब्रिकेशन करवाया था हमने या किया था हमने खुद से, तो अब हमने देखा उसमें कि लुब्रिकेशन कर दिया फिर भी हमारी कोई साउंड आ रही है उसमें, तो डिफरेंट साउंड आ रही है व्हीकल के अंदर, तो बेसिक क्या है कि उसका कोई मटेरियल आपका खराब था, तो कारण हमने वो ढूंढ लिया। अब उसका इफेक्ट क्या पड़ा, व्हीकल में साउंड आई आपके पास, फ्यूल में आपके एवरेज कम हो गई, तो ये बेसिक आपके पास वहां पे उसके रीजन रहेंगे। तो हमें सबसे पहले ishikawa जो पर्सन है, पर्सन था, उसने अपना यही डायग्राम और ये बताया था कि क्या किसी चीज के कारण होते हैं और उसके क्या इंपैक्ट आपका पड़ता है। तो ये था आपके पास quality control tool cause and effect diagram, ishikawa cause and effect diagram. Thank you दोस्तों।